चैत्र नवरात्रि भारतीय संस्कृति में एक महत्वपूर्ण उत्सव है जो चैत्र मास के नौ दिनों तक मनाया जाता है। यह उत्सव मां दुर्गा की पूजा और भक्ति के साथ मनाया जाता है। यह नवरात्रि का एक प्रमुख रूप है जो सन हिंदू पंचांग के अनुसार मार्च से अप्रैल के महीने में होता है। चैत्र नवरात्रि का मुख्य उद्देश्य देवी दुर्गा की पूजा और भक्ति करना है और इस अवसर पर भगवान श्रीराम का जन्म भी मनाया जाता है।
चैत्र नवरात्रि के नौ दिनों में लोग विभिन्न देवी देवताओं की पूजा करते हैं, जैसे कि मां दुर्गा, मां सरस्वती, मां लक्ष्मी और भगवान श्रीराम। इस अवसर पर मंदिरों में भक्तों की भारी भीड़ उमड़ती है और विभिन्न धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इस पावन अवसर पर लोग व्रत रखते हैं, मंदिरों में आरती करते हैं, ध्यान और मंत्र जप करते हैं और धार्मिक कथाएं सुनते हैं।
चैत्र नवरात्रि का उत्सव धार्मिक और सामाजिक महत्व के साथ साथ संगीत, नृत्य और सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी महत्वपूर्ण हिस्सा है। यह उत्सव लोगों को सामूहिक भक्ति और सामूहिक सामर्थ्य का अनुभव कराता है और उन्हें धार्मिकता, समर्पण और सामूहिकता की भावना से ओतप्रोत करता है।